हे दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने डिस्कॉर्ड सर्वर के टेक्स्ट चैनल में परमिशंस कैसे सेट कर सकते हैं, जिससे कि जिन लोग को आप परमिशन दें वही लोग उसमें मैसेज भेज पाएँ और बाकी लोग उसमें मैसेज सेंड ना कर पाएँ। तो without wasting any time let's get started. तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने डिस्कॉर्ड सर्वर के सर्वर सेटिंग्स पे जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको रोल्स पे जाना है और एक नया रोल बना लेना है। अगर आप कोई पुराना रोल यूज़ करना चाहते हैं तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि मैंने यहाँ पे एक नया डिस्कॉर्ड सर्वर बनाया है तो मैं यहाँ पे एक नया रोल भी बना लेता हूँ। और इस रोल को आप जो भी नाम देना चाहें दे सकते हैं। मैं यहाँ पे इसको मॉड दे देता हूँ। तो यहाँ पे रोल क्रिएट करने के बाद आपको यहाँ से क्लोज़ कर लेना है इसको, और उसके बाद यहाँ पे हमें एक नया टेक्स्ट चैनल बनाना है। तो इसके लिए यहाँ पे हम टेक्स्ट चैनल्स के बगल में जो प्लस है उसे क्लिक करते हैं और यहाँ पे मैं टेक्स्ट चैनल का नाम दे रहा हूँ प्रोटेक्टेड, आप जो भी देना चाहें आप दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमें क्रिएट चैनल पे क्लिक करना है। तो चैनल क्रिएट हो जाने के बाद यहाँ पे जो चैनल के बगल में एडिट चैनल का ऑप्शन है उसे हमें क्लिक करना है। उसके बाद हमें परमिशंस में जाना है। उसके बाद यहाँ पे एवरीवन को क्लिक करके जो सेंड मैसेजेस का ऑप्शन है उसे हमें क्रॉस कर देना है। और इसके अलावा आप और भी कुछ ऑप्शंस यहाँ पे करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे सिर्फ सेंड मैसेजेस को ऑफ कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे हमें रोल्स मेंबर्स के बगल में एक और रोल ऐड कर लेना है। तो उसके लिए यहाँ पे प्लस पे क्लिक करके यहाँ पे जो मॉड वाला रोल है उसे मैं ऐड कर लेता हूँ। आप जो भी रोल आपने बनाया था आप उसको ऐड कर सकते हैं। तो ये रोल ऐड करने के बाद आपको यहाँ नीचे जाना है और जो सेंड मैसेजेस का ऑप्शन है उसको टिक कर देना है। उसके बाद आपको सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। तो उसके बाद यहाँ पे हम इसे क्लोज कर लेना है। तो यहाँ पे इस प्रोटेक्टेड वाले चैनल में परमिशन सेट हो चुके हैं और अब यहाँ पे बाकी लोग मैसेजेस सेंड नहीं कर पाएंगे। तो मैं एडमिन हूँ तो इसलिए यहाँ पे मैं सेंड कर सकता हूँ हाई। और अगर मैं अपने दूसरे अकाउंट पे जाऊँ तो यहाँ पे जो प्रोटेक्टेड वाला चैनल है उसमें मैं यहाँ पे कोई भी मैसेजेस सेंड नहीं कर सकता। तो ये सब कर लेने के बाद आप जिन लोगों को परमिशंस देना चाहते हैं उन लोगों के बस नाम पे क्लिक करना है और उसके बाद प्लस पे क्लिक करके जो भी रोल आपने बनाया था उसको उनको दे दीजिए। तो यहाँ पे अब रोल ऐड करने के बाद अगर मैं अपने दूसरे अकाउंट पे जाऊँ और यहाँ पे मैं मैसेजेस भेज सकता हूँ। अब अब मैं यहाँ पे हाई लिख सकता हूँ, जो लिखना चाहूँ मैं लिख सकता हूँ, क्योंकि मैंने यहाँ पे अब जो रोल है उसको असाइन कर दिया है। तो इसी तरह से आपको जिन लोगों को परमिशन देना है उनको आप ये रोल असाइन कर दीजिए जो भी आपने बनाया है, और जिस भी टेक्स्ट चैनल में परमिशंस लगाना चाहते हैं आप ये प्रोसेस फॉलो कर सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही था। Thanks for watching, keep watching Techno Vaibhav.